Hello friends, welcome to Kiwi Kitchen King. आज हम हरी मिर्च की पिचकारी बनाएँगे। बहुत सिंपल recipe है, ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं है, सबको बहुत पसंद आएगी। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं अपनी पिचकारी बनाना। इसके लिए इंग्रेडिएंट्स देख लेते हैं। एक पाव हमने हरी मिर्च ली है, बड़ी वाली हरी मिर्च ली है। एक कटोरी मैदा, घी 50 ग्राम, नमक और अजवाइन, ये हमने मैदे में डालने के लिए ली है। और एक चम्मच नमक, हाफ टी स्पून धनिया पाउडर, वन टीस्पून अमचूर पाउडर और हाफ टी स्पून से थोड़ा कम हल्दी पाउडर। ये सब हमने मिर्ची में भरने के लिए लिए हैं। अब हम मौन लगाएँगे। एक बाउल में मैदे को डाल लेंगे और इसमें हम घी डालेंगे और अब हम इसे अच्छे से मिक्स करके इसका मौन लगा लेंगे। मौन लग गया है। अब इसमें हम वन टीस्पून नमक डाल लेंगे और वन टीस्पून अजवाइन। अब हम मिक्स कर लेंगे और इसका डो लगा लेंगे। तो थोड़ा थोड़ा वाटर डालकर इसका हम डो लगा ले रहे हैं। ये हमने डो लगा लिया है। हमने सिर्फ मैदे का डो लगाया है, इसमें आप आटा भी मिक्स कर सकते हैं। डो रेडी हो गया है। अब इस डो को 10 मिनट ढककर रख देंगे। अब हमने हरी मिर्च ले ली है, इसे हम बीच से कट करेंगे, इस तरह से, पूरा नहीं कट करेंगे। और जो इसके अंदर के सीड्स होते हैं वो निकाल लेंगे, जिससे ये ज़्यादा स्पाइसी ना लगेगी। ये देखिए, हमने इसके सारे सीड्स निकाल लिए हैं। इसी तरह हम बाकी कट करके सभी के सीड्स निकाल लेंगे। ये हमने सारी मिर्च से सीड्स को निकाल लिया है। अब हम इसमें मसाले भरेंगे। तो हमने मसाले जो लिए थे अलग से, इनको मिक्स कर लेंगे। अब हम एक मिर्च उठाएँगे और मसाले को इसके अंदर हम डालते जाएँगे। इस तरह से पूरे मिर्चेस भर लेंगे। सारी मिर्च में हम मसाले भरकर रेडी कर ले रहे हैं। ये हमने सभी में मसाले भर के रेडी कर लिए हैं। डो रेडी हो गया है। अब इस पूरे डो की चार बड़ी लोई हम कट कर लेंगे बराबर में।
ये हमने चार बराबर लोई कट कर ली है। अब हम तीन लोइयों में कलर करेंगे। सबसे पहले हमने ग्रीन कलर लिया है तो एक लोई में इस तरह से हम कलर डाल लेंगे और पूरी लोई में अच्छे से कलर को कवर कर लेंगे। ये हमने ग्रीन कलर कवर कर लिया है। अब दूसरी लोई में हम रेड कलर डालेंगे और अच्छे से पूरी लोई में कवर कर लेंगे। ये देखिए, हमने रेड कलर भी कर लिया है। अब हम लास्ट इसी तरह येलो कलर भी कर लेंगे। ये हमारी तीनों कलर की लोई और एक प्लेन, चारों लोई रेडी हो गई हैं। अब हम इसे बेलना स्टार्ट कर देंगे। अब हम बेलेंगे तो लोइयों में सूखा मैदा लगा लेंगे थोड़ा सा और इसे रोटी की तरह पतला बेल लेंगे। सारी लोई इसी तरह हम बेल कर रेडी कर लेंगे। ये देखिए, इतना हमें बेलना है। ये हमने बेल कर रेडी कर रही है। बाकी सारी इस तरह हम बेल लेंगे। ये देखिए, हमने चारों लोइयों को बराबर में बेल लिया है। अब कट करेंगे। तो इस तरह हम स्ट्रेट स्लाइस में कट करेंगे, पतली पतली स्लाइस में। ये देखिए, पूरी हमने इसी तरह स्लाइसेस में कट कर ली हैं। अब बाकी जो कलर वाली भी है, सेम इसी तरह हम कट कर लेंगे। ये हमने सारे स्लाइसेस कट करके रख लिए हैं। अब हम मिर्ची में इसे हम लगाएंगे। अब हम मिर्च में वाटर लगा लेंगे पूरे में अच्छे से। अब रेड वाली स्लाइस उठाएंगे इस तरह से एक, और इसे इस तरह से देखिए कवर करते जाएंगे। रोल करेंगे हम मिर्च में और थोड़ा सा प्रेस करते जाएंगे। ये देखिए, रेड वाली हमने इसमें अच्छे से लगा ली है। अब हम वाइट वाली लगाएंगे तो वाइट की स्लाइस उठाएंगे और इस पे लगा लेंगे इस तरह से। इस तरह से रोल कर लेंगे और अगर वाटर लगे तो हम इस पे लगा सकते हैं।
हमने वाइट वाई लगा ली है, अब फिर से इसके ऊपर से हम रेड वाई लगा लेंगे और इसे अच्छे से रोल कर लेंगे पूरी मिर्च में। ये हमने बनाकर रेडी कर ली है। अब इसी तरह हम दूसरी बना लेंगे। तो सबसे पहले मिर्च में वाटर लगा लेंगे अच्छे से पूरे में। और अब हम येलो वाली बनाएँगे तो येलो वाली की स्लाइस उठाकर इस पे लगाएँगे। येलो वाली कवर हो गई है। अब हम इसी तरह वाइट वाली भी कवर कर लेंगे, अच्छे से प्रेस करके लगा लेंगे। देखिए पूरी इसी तरह हम कवर कर लेंगे। ये देखिए हमने पूरी कवर कर ली है। आप चाहें तो एक साइड दूसरा कलर भी कर सकते हैं, जैसे दोनों साइड येलो कलर करा है, आप दूसरा भी कलर कर सकते हैं। अब हम बाकी सारी इसी तरह बना के रेडी कर ले रहे हैं। ये देखिए हमने मिर्ची की पिचकारी बनाकर रेडी कर ली है। एक चीज़ ध्यान रखेंगे कि जहाँ से हम एक स्लाइस छोड़ेंगे उसके ऊपर वाटर लगा के फिर दूसरी स्लाइस रखेंगे। ये हमने बना के रेडी कर लिया, अब इसे फ्राई करेंगे। हमने ऑयल हीट होने रख दिया था। अब हम फ्लेम को लो करेंगे और इसमें पिचकारी डाल लेंगे। अब इसे कुक होने देंगे लो टू मीडियम फ्लेम में। अब हम इसे टर्न कर लेंगे, सारी इसी तरह टर्न कर लेंगे और इसे कुक होने देंगे। मीडियम फ्लेम पर ही कुक होने देंगे। ये हो गई है कुक, अब इसे निकाल लेंगे और बाकी सारे इसी तरह हम फ्राई कर लेंगे।
ये भी हमारी हो गई हैं, अब इसे निकाल लेंगे और सर्व करेंगे। ये देखिए हमारी हरी मिर्च की पिचकारी रेडी हो गई है। कितनी इजी recipe रही। इसे आप होली के दिन ज़रूर बनाइएगा। इसे आप सर्व करिएगा, सबको बहुत अच्छी लगेंगी। ज़्यादा स्पाइसी भी नहीं है और एक न्यू तरह से है। हमें कमेंट करके बताइएगा। Thank you.